Hi guys welcome to Be Banker स्वागत है आपका आज की क्लास में, आज की वीडियो में। मैं हूं प्रीति मैम और आज मैं लेकर के आ गई हूं आपके लिए घर पे बोले जाने वाली English. जी हाँ, वो अंग्रेजी जो हम लोग सुबह से लेकर के शाम तक घर पर बोलते हैं। बहुत दिनों से रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैम घर पे बोले जाने वाले English के ऊपर वीडियो बनाइए, तो लीजिए आ गई आपकी फरमाइश पे वीडियो। इस वीडियो को पूरे अंत तक देखिए क्योंकि हर एक सेंटेंस हम लोग सुबह से लेकर के शाम तक कोई ना कोई हम लोग बोलते ही रहते हैं इन सब Sentences को। अब तो इन Sentences से आपको क्या फायदा होगा? Sentences से आपको ये फायदा होगा कि आप इसी वीडियो के बाद तुरंत बाद से ही अंग्रेजी बोलना शुरू कर सकते हैं, बशर्ते आप इस वीडियो को ध्यान से देखें और वीडियो के साथ साथ दो या तीन Sentences या चार Sentences को ऐसा पकड़ लीजिए जो आपको लगे कि हाँ आपके बड़े काम के हैं और उनको याद कर लीजिए। और ऐसे ही आपको ये आगे करते चले जाना है। आज दो Sentences याद कर लिए, परसों दो Sentences याद कर लिए, ऐसे करते करते और घर पे उनको इस्तेमाल करना शुरू करिए, तभी आप आज से, अभी से, इसी वक्त से, इस वीडियो के बाद से आप अंग्रेजी बोलने लगेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं फिर आज की वीडियो। उसके पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप कर सकते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब। चैनल सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आप हमारी कोई भी लेटेस्ट अपलोड मिस ना करें। साथ ही साथ आप हमसे जुड़ सकते हैं हमारे इस व्हाट्सएप नंबर के जरिए हमारी बुक्स, हमारी ई बुक्स, हमारी कोर्सेज, हमारी पेड कोर्सेज के बारे में जानने के लिए। साथ ही साथ ये वीडियो और इसके जैसी ढेर सारी वीडियोस डायरेक्टली अपने मोबाइल तक पाने के लिए। जी हाँ, आप कर सकते हैं हमें follow Facebook, Instagram, Telegram, Twitter, TikTok, Helo, सारी की सारी सोशल मीडिया साइट्स पर। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो। सबसे पहला सेंटेंस, केला छील दो। अब भाई केला के जगह पे आलू हो सकता है, अनार हो सकता है, सेब हो सकता है, ऑरेंज हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो अगर मुझे छील दो की English पता हो तो मैं बोल सकती हूँ English. तो छील दो की English होती है पील ऑफ। छील दो यानी कि पील ऑफ। पील मतलब छिलका होता है, ठीक है, तो छिलका ही छीलते हैं ना, पील ऑफ। तो केला छील दो, पील ऑफ द बनाना। आलू छील दो, peel off the potato. Orange छील दो, peel off the orange. Clear है? अब याद कर लीजिए आप पील ऑफ यानी कि छील दो। साथ में जो भी छिलवाना हो आप छिलवा लें। ज्यादा टीवी मत देखो, do not watch too much TV, do not watch too much TV. बच्चे तो बहुत ज्यादा टीवी देखते हैं, तो उनको अगर मना करना हो तो कैसे करेंगे? Do not watch too much TV, ज्यादा टीवी मत देखो। फ्रिज खराब हो गया है, the fridge is not working या fridge is not working. Fridge खराब हो गया है, fridge is not working. Mummy मुझे खाना चाहिए, mom I want to eat. Mummy मुझे खाना चाहिए, mom I want to eat. Mummy मुझे चावल चाहिए, mom I want rice. Mummy मुझे चावल चाहिए, mom I want rice. Mummy मुझे पानी चाहिए, mom I want water. Mummy मुझे पानी चाहिए, मॉम I want water.
मम्मी मैं पढ़ने जा रहा हूँ। Mummy I am going to study. Mummy मैं पढ़ने जा रहा हूँ। I am going to study. Mummy मैं बाहर जा रहा हूँ। Mummy I am going outside. Mummy मैं बाहर जा रहा हूँ। Mummy I am going outside. Mummy मैं खेलने जा रहा हूँ। Mummy I am going to play. Mummy मैं खेलने जा रहा हूँ। Mummy I am going to play. So ये सारे Sentences आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, अपने बच्चों से ये डील कर लीजिए कि भाई तुम बाहर जाओगे जब भी तो तुम ये वाली सेंटेंस बोल के ही जाओगे बाहर खेलने के लिए। Mummy I am going to play. इससे होगा ये आपकी अंग्रेजी की practice हो जाएगी, बच्चे भी आपके साथ साथ अंग्रेजी सीखने लगेंगे, है ना। चलिए बढ़ते हैं आगे। मुझे भूख नहीं लगी, I am not hungry. मुझे भूख नहीं लगी। अब भूख की अंग्रेजी होती है हंग्री। वोकैबुलरी की वीडियो अगर नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जरूर देखिए, नहीं तो फिर वीडियो जो है वो थोड़ी कम समझ में आएगी। इसी वजह से वोकैबुलरी जानना बहुत ज़रूरी है। मुझे भूख नहीं लगी, I am not hungry. ऐसे मैं वोकैबुलरी आपको सेंटेंस के साथ साथ बताती जाती हूँ तो समझने में दिक्कत तो नहीं आने वाली है, बट स्टिल वोकैबुलरी जानना बहुत ज़रूरी है। मुझे भूख नहीं लगी, I am not hungry. मैं अभी नहीं खाऊंगा, I will not eat now. मैं अभी नहीं खाऊंगा, I will not eat now. मुझे दस रुपए चाहिए, I want ten rupees. मुझे दस रुपए चाहिए, I want ten rupees. पापा आप कहाँ जा रहे हैं? पापा where are you going. पापा आप कहाँ जा रहे हैं? पापा वेयर आर यू गोइंग। पापा मैं चॉकलेट खाऊंगा। पापा I will eat chocolate. पापा मैं चॉकलेट खाऊंगा। पापा I will eat chocolate. मुझे भी जाना है, I have to go too. मुझे भी जाना है, I have to go too. मैं भी चलूंगा, I will also go. मैं भी चलूंगा, I will also go. तो अब आप उनको बाहर तभी लेकर के जाइए जब वो आपको बोले I will also go, मैं भी चलूंगा। मम्मी मैं खेलने जाऊं? Mummy may I go to play. Mummy मैं खेलने जाऊं? Mummy may I go to play. मुझे नहीं पढ़ना, I don't have to study. मुझे नहीं पढ़ना, I don't have to study, या आप बोल सकते हैं I don't want to study. Clear है? मुझे नहीं पढ़ना, I don't want to study, या I don't want to study, I don't have to study. Clear है? अलमीरा खोलो, ओपन द अलमीरा। अब अलमारी को अंग्रेजी में अलमीरा कहते हैं। जी हाँ, अलमारी खोलो या अलमीरा खोलो, ओपन द अलमीरा। अलमीरा बंद करो, क्लोज द अलमीरा। अलमारी आधा खुला रखो, कीप द अलमीरा हाफ ओपन। इसको आप बोल सकते हैं कीप द अलमारी या अलमीरा हाफ ओपन। या इसके लिए एक बड़ा अच्छा सा शब्द है अंग्रेजी में जिसको कहते हैं अजार। इसके पहले भी मैंने बहुत सारी वीडियोस में आपको बताया है, शब्द याद कर लीजिए। इसको कहते हैं अजार, यानी कि आधा खुला रखने को कहते हैं अजार।
अलमारी आधा खुला रखें, कीप द अलमीरा अजार। मुझे अपना मोबाइल नहीं मिल रहा, I can't find my mobile. मुझे अपना मोबाइल नहीं मिल रहा, I can't find my mobile. अब ये तो फेवरेट वाली लाइन है, ये तो अभी इसी वक्त रट लीजिए और इसके बाद जब भी मोबाइल ना मिले तो क्या बोलना है आपको, I can't find my mobile, मुझे मेरा मोबाइल नहीं मिल रहा। अब मोबाइल के जगह पे कुछ भी हो सकता है, आपका पेन हो सकता है, आपकी कॉपी हो सकती है, आपके डॉक्यूमेंट हो सकते हैं, आपका बैग हो सकता है, आपका बेल्ट हो सकता है, आपकी वॉलेट हो सकती है, आपका पर्स हो सकता है, हो सकता है ना। बस आपको याद रखना है आई कांट फाइंड, उसके बाद आप माई लगा करके अपना सामान का नाम डाल दीजिए। जैसे I can't find my charger, मतलब मुझे अपना चार्जर नहीं मिल रहा। I can't find my charger, मुझे अपना चार्जर नहीं मिल रहा। शी हैज़ अ कोल्ड, उसे सर्दी है। शी हैज़ अ कोल्ड, उसे सर्दी है। घर में बच्चे को जब सर्दी हो जाती है, किसी को भी सर्दी हो गई है, तो आप ऐसे बोल सकते हैं शी हैज़ अ कोल्ड, उसे सर्दी है, या ही हैज़ अ कोल्ड, यानी कि उसे सर्दी है। अब शी और ही में क्या डिफरेंस है, बहुत बार पढ़ाया है, कमेंट करके बताइए शी और ही में क्या डिफरेंस है। चलिए बढ़ते हैं आगे। स्टार प्लस लगाओ, tune in to Star Plus. अब स्टार प्लस बहुत फेवरेट है, सबको ही देखते हैं घर पे, तो स्टार प्लस लगाओ, इसको अंग्रेजी में कैसे बोलेंगे, tune in to Star Plus. अब ट्यून इन का इस्तेमाल क्यों करते हैं, क्योंकि ये जो, अ, हमारे टेलीविजन है या एफएम है, ये फ्रीक्वेंसीज पे काम करती है, तो हम लोग फ्रीक्वेंसी चेंज करते हैं। जब रिमोट दबाते हैं तो फ्रीक्वेंसी चेंज होती है, तो ये साइंस है, इतना डीप नहीं जाते हैं, बस वर्ड आप याद कर लीजिए, tune in to Star Plus, Star Plus लगाओ। अब आपको अगर स्टार प्लस नहीं देखना है, आपको एन टीवी देखना है, आपको कलर्स देखना है, जो भी चैनल देखना है, आप वहाँ पे नाम डाल दीजिए, स्टार प्लस लगाओ या सोनी लगाओ या कलर्स लगाओ, कुछ भी लगाओ, tune in to Star Plus. Fridge काम नहीं कर रहा, the fridge is not working. ज्यादा टीवी मत देखो, do not watch too much TV. बिस्तर से उतरो, गेट ऑफ द बेड। बिस्तर से उत-, उतरो, गेट ऑफ द बेड। अब हो सकता है बिस्तर ना हो, टेबल हो तो टेबल से उतरो, सोफा हो सोफा से उतरो, यानी कि get off the sofa, get off the dining table, get off the table, get off the almirah, get off the bed. आप बेड के जगह पे इन सब का इस्तेमाल कर सकते हैं। गेट ऑफ का मतलब होता है उतरना। बिस्तर पर बैठो, गेट ऑन द बेड। बिस्तर पर बैठो, गेट ऑन द बेड या sit on the bed. Open the door, दरवाजा खोलो। ओपन द डोर, दरवाजा खोलो। दरवाजा बंद करो, शट द डोर। दरवाजा बंद करो, शट द डोर। अब शट एक ऐसा शब्द है जो दरवाजा के लिए यूज होता है और खिड़की के लिए यूज होता है, ठीक है। शट द डोर या क्लोज द डोर, आपको दोनों में से जो याद रहे आप उसका इस्तेमाल करें, दोनों ही इस्तेमाल करेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दरवाजा थोड़ा खुला रखें, keep the door slightly open. Slightly मतलब थोड़ा सा, एकदम जरा सा। Keep the door slightly open. दरवाजा आधा खुला रखें, यानी कि keep the door partly open. दरवाजा आधा खुला रखें, keep the door partly open. दरवाजा पूरा खुला रखें, keep the door fully open. दरवाजा पूरा खुला रखें, keep the door full, fully open.
दस्तावेजों को अलमीरा में डालें। Put the documents into the almirah. दस्तावेज यानी कि डॉक्यूमेंट्स आपके, है ना? तो दस्तावेजों को अलमीरा में डालें। Put the documents into the almirah. दस्तावेजों को अलमारी में रखें या अलमीरा में रखें। Keep the documents into the almirah. अब पुट द डॉक्यूमेंट्स या कीप द डॉक्यूमेंट्स, दोनों में से आपको जो याद रहे आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। कपड़े ठीक से रखें। कीप द क्लोथ्स प्रॉपरली। कपड़े ठीक से रखें। कीप द क्लोथ्स प्रॉपरली। कपड़ों को हैंगर पर लटकाएं। Hang the clothes on the hanger. कपड़ों को हैंगर पर लटकाएं। Hang the clothes on the hanger. कपड़े को हैंगर पर रखो। Put the cloth on the hanger. कपड़ों को हैंगर पर रखो। Put the cloth on the hanger. कपड़ों को अलमारी से बाहर निकालो। Take the clothes out of the almirah. कपड़ों को अलमारी से बाहर निकालो। Take the clothes out of the almirah. भोजन करते समय मुंह बंद रखो। Close your mouth while eating. भोजन करते समय अपना मुंह बंद रखो। Close your mouth while eating. भोजन करते समय मुंह बंद रखें। Shut your mouth while eating. अब मैम ने तो दोनों बता दिया, कैसे पता चलेगा क्या इस्तेमाल करेंगे, बताती हूँ। शट योर माउथ, जब कोई आपको ऐसा बोले, इसका मतलब है आप जो कुछ भी बोल रहे हैं उसको इस बात को सुनने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। शट योर माउथ यानी कि बकबक बंद करो, बोलना बंद करो, मुझे नहीं सुनना। लेकिन जब आपको बोला जाता है close your mouth while eating, यानी कि बहुत लोग होते हैं जो खाते हैं तो मुंह के अंदर का सारा आइटम दिखने लगता है ना, that's not good, that's not table manners, है ना। जब हम लोग एक साथ बैठ के खा रहे हैं तो टेबल मैनर्स में ये काउंट नहीं होता। आपको अपना मुंह बंद करके खाना चाहिए, खाने को धीरे धीरे अंदर ही चबा के खाना चाहिए, बाहर वाले को दिखना नहीं चाहिए। सो, इस बात को अगर किसी ने आपको समझाना है तो वो बोलेगा close your mouth while eating, मतलब चबाते वक्त अपना मुंह जो है वो बंद रखा करें। चलिए बढ़ते हैं आगे। कपड़े को कील पर लटकाएं। Hang the clothes on the nail. Nail मतलब कील होती है, नेल मतलब नाखून भी होते हैं, पर यहाँ पे नेल मतलब कांटे या कील को बोला जा रहा है। कपड़े को कील पर लटकाएं। Hang the clothes on the nail. Hammer the nail. अब हैमर का मतलब क्या होता है? हैमर का मतलब होता है हथौड़ा। अब हथौड़ा से नेल पर क्या करते हैं? नेल को ठोक के दीवार में डालते हैं। तो हैमर द नेल यानी कि कील ठोकें। कंघी कहाँ है? वेयर इज द कॉम्ब. कंघी कहाँ है? Where is the comb. अब यहाँ पे कॉम्ब के जगह पे आप कुछ भी डाल सकते हैं। Where are my shoes, where is my wallet, where is my purse, where is my powder, where is my cream. ठीक है, यहाँ पे हमने कंघी का इस्तेमाल किया है तो कंघी कहाँ है? वेयर इज द कॉम्ब. कपड़ों को धूप में डालो। Put the clothes under the sun. Put the clothes under the sun. कपड़ों को धूप में डालो।
आज नीली कमीज पहनो, put on the blue shirt today. आज नीली कमीज पहनो, put on the blue shirt today. देखिए, पुट ऑन का मतलब होता है पहनना, पुट ऑन का मतलब होता है पहनना। तो आप नीली शर्ट पहन सकते हैं, पीली शर्ट भी पहन सकते हैं, काली शर्ट भी पहन सकते हैं, आप पैंट भी पहन सकते हैं, आप स्कर्ट पहन सकते हैं, लाइक डिपेंडिंग ऑन किसका कौन सा ड्रेस है। जैसे आप बच्चों को बोल सकते हैं put on the school uniform, यानी कि स्कूल यूनिफॉर्म पहन लो, put on the school uniform, school uniform पहन लो। तो वैसे ही पुट ऑन के साथ आप कुछ भी लगा लीजिए, वो उसका मतलब हो जाएगा। पुट ऑन का मतलब क्योंकि पहनना होता है, तो उसके साथ आप पहनने वाली वस्तुओं को जोड़ करके सेंटेंस बना करके आसानी से अंग्रेजी बोल सकते हैं। आज नीली कमीज पहने, put on the blue shirt today. अभी इस टी शर्ट को उतार दो, take off this T shirt right now. अब देखिए यहाँ पे समझने वाली बात है, जब मैंने राइट नाउ यहाँ पे इस्तेमाल किया है मतलब मैंने अभी का इस्तेमाल किया है, लेकिन आपको ज़रूरी नहीं है कि आप अभी का इस्तेमाल करें ही, है ना। इस टी शर्ट को उतार दो, take off this T shirt, या इस शर्ट को उतार दो, टेक ऑफ दिस शर्ट, इस कोट को उतार दो, टेक ऑफ द कोट. मतलब क्या है, क्या समझ में आ रहा है? टेक ऑफ का मतलब होता है उतारना, टेक ऑफ का मतलब क्या होता है, उतार देना। मतलब आप किसी को बोल रहे हैं कि उतार दो उस चीज को, लाइक जो पहने हुए हो, जो तुमने पुट ऑन किया है उसको टेक ऑफ कर दो। चलिए बढ़ते हैं आगे। जूते पहन लो, पुट ऑन द शूज. जूते पहन लो, पुट ऑन द शूज. जूते उतार दो, टेक ऑफ द शूज. जूते उतार दो, टेक ऑफ द शूज. बालों पर तेल लगाएं, apply the oil on the hair. बालों पर तेल लगाएं, apply the oil on the hair. शरीर की मालिश करें, डू बॉडी मसाज. शरीर की मालिश करें, डू बॉडी मसाज. अब देखिए मसाज और मैसेज बहुत कंफ्यूज होते हैं लोग। मसाज की स्पेलिंग देख लीजिए, मैसेज की स्पेलिंग देख लीजिएगा, आगे बताऊंगी। शरीर की मालिश करें यानी कि डू बॉडी मसाज. जब आप ऑयलिंग से बॉडी की मसाज करते हैं यानी कि मालिश करते हैं उसको मसाज बोलते हैं। उसके उच्चारण क्या है, मसाज। उसे मैसेज करें, मैसेज हिम। उसे मैसेज करें यानी कि मैसेज हिम। उसे टेक्स्ट करें। अब मैसेज को कई लोग टेक्स्ट बोलते हैं, टेक्स्ट क्योंकि वो लिखा हुआ भेजते हैं इसी वजह से टेक्स्ट। दोनों में से जो आपको याद रहे आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। उसे टेक्स्ट करें। आप मुझे टेक्स्ट क्यों कर रहे हैं, why are you texting me. आप मुझे क्यों टेक्स्ट कर रहे हैं, why are you texting me. मुझे मैसेज क्यों कर रहे हैं, why are you messaging me. मुझे मैसेज क्यों कर रहे हैं, why are you messaging me. TV चालू करें, switch on the TV. TV चालू करें, स्विच ऑन द टीवी. आप स्विच ऑन द टीवी या स्विच ऑफ द टीवी बोल सकते हैं अगर आपको टीवी बंद करवानी है तो। स्विच ऑफ द टीवी यानी कि टीवी बंद करें। आप टर्न ऑफ भी बोल सकते हैं, टर्न ऑफ या टर्न ऑन। टर्न ऑफ मतलब बंद करना, टर्न ऑन मतलब चालू करना। स्विच ऑफ मतलब बंद करना, स्विच ऑन मतलब चालू करना। क्लियर है?
आवाज़ बढ़ाएं यानी कि इंक्रीज द वॉल्यूम। अब टीवी की वॉल्यूम या रेडियो की वॉल्यूम या फ़ोन की वॉल्यूम आप बोल सकते हैं। तो इंक्रीज द वॉल्यूम यानी कि आवाज़ बढ़ाएं। आप इसके जगह पे सीधे सीधे टर्न अप द वॉल्यूम भी बोल सकते हैं। Turn up the volume, increase बोल सकते हैं, टर्न अप भी बोल सकते हैं। मैं हर किसी के लिए आपको विकल्प दे रही हूँ ताकि आपको जो याद रहे आप उसको इस्तेमाल करें। आवाज़ कम करें, टर्न द वॉल्यूम डाउन। आवाज़ कम करें, टर्न द वॉल्यूम डाउन। आवाज़ कम करें, इसको आप और क्या बोल सकते हैं? लोअर द वॉल्यूम। आवाज़ कम करें, लोअर द वॉल्यूम। वह दिन भर टीवी पर लगा रहता है। He is engaged on the TV throughout the day. वह दिन भर टीवी पर लगा रहता है। He is engaged on the TV throughout the day. अपनी आंखें खराब मत करो, डोंट स्पॉइल योर आईज। अपनी आंखें खराब मत करो, डोंट स्पॉइल योर आईज। अपनी आंखें खराब मत करो को आप डोंट रुइन योर आईज भी बोल सकते हैं। रुइन का मतलब क्या होता है? खराब करना, बर्बाद करना, बिल्कुल। इसको पढ़ते हैं रुइन। अपनी आंखें खराब मत करो, डोंट रुइन योर आईज। अपनी आंखें खराब मत करो को आप डोंट डैमेज योर आईज भी बोल सकते हैं। मतलब खराब होता है ना, डैमेज का मतलब भी खराब होता है। तो अपनी आंखें खराब मत करो, डोंट डैमेज योर आईज। तीनों के लाइन, तीनों लाइंस में आपको जो याद रहे आप उसका इस्तेमाल करिए। दूर से टीवी देखें, watch the TV from a distance. दूर से टीवी देखो, watch the TV from a distance. या आप इसके जगह पे बोल सकते हैं मोबाइल दूर से इस्तेमाल करो, use the mobile from a distance. You got me insulted, तुमने मेरा अपमान करवा दिया। You got me insulted. School में रिजल्ट आया, टीचर ने बहुत सुनाया, सो आप क्या बोल सकते हैं आके? यू गॉट मी इंसल्टेड, तुमने मेरा अपमान करवा दिया। ज़्यादा टीवी देखने से आपकी आंखों को नुकसान हो सकता है। अब आप बच्चों को मना करेंगे टीवी मत देखो, वो कौन सा सुनने वाले हैं, तो आपको समझाना पड़ेगा। ज़्यादा टीवी देखने से आपकी आंखों को नुकसान हो सकता है। Watching TV too much may damage your eyes या may harm your eyes. Watching TV too much may damage your eyes. TV को बहुत करीब से देखने से आपकी आंखें खराब हो सकती है। Watching TV too closely may damage your eyes. Watching TV too closely may damage your eyes. मुझे सीरियल देखना बहुत पसंद है। I love to watch serial. मुझे सीरियल देखना बहुत पसंद है। ये धारावाहिक मेरा फेवरेट है, मेरा पसंदीदा है। This serial is my favourite. यह धारावाहिक मेरा पसंदीदा है। This serial is my favourite. पंखा चालू करें, स्विच ऑन द फैन। पंखा चालू करें, स्विच ऑन द फैन। पंखा बंद करें, स्विच ऑफ द फैन। पंखा बंद करें, स्विच ऑफ द फैन। बिस्तर तैयार करें, प्रिपेयर द बेड। बिस्तर तैयार करें, प्रिपेयर द बेड। बिस्तर बनाओ, जैसे रात में सोने से पहले बोला जाता है ना, अरे बिस्तर बना के सो, मतलब मेक द बेड। आप कैसे बोलेंगे अब इसको? मेक द बेड या मेक योर बेड, यानी कि अपना बिस्तर बनाएं।
मेरा कमरा बिखरा पड़ा है। My room is messed up. Messed up का मतलब होता है बिखरा पड़ा हुआ होना, बिल्कुल बेकार इधर उधर चीज़ें फेंकी हुई है। मेरा कमरा बिखरा पड़ा है। My room is messed up. मुझे इसे व्यवस्थित करने दे, यानी कि मुझे let me arrange it. Let me arrange it मतलब सजाने दे, सरियाने दे, सही तरीके से रखने दे। Let me arrange it, मुझे इसे व्यवस्थित करने दे। क्या मैं पंखा चालू करूँ? आज बहुत गर्मी है। लंबे Sentences भी घर में यूज करते हैं। क्या मैं पंखा चालू कर दूं? आज बहुत गर्मी है। Do I switch on the fan? It's terribly hot today. Do I switch on the fan? It's terribly hot today. Terribly hot today का मतलब होता है एकदम बहुत ज़्यादा थकाने वाली गर्मी। चलिए बढ़ते हैं आगे। आज कड़कड़ाती ठंड है। Today is bitter cold. Bitter मतलब कड़कड़ाती ठंड, जो एकदम आपकी हड्डी कपा दे वैसी ठंड, कड़कड़ाती ठंड, बिटर कोल्ड या शिवरिंग का भी इस्तेमाल आप इसमें कर सकते हैं। बारिश ने मौसम को सुहाना बना दिया है। The rain has made the weather pleasant. मौसम का मतलब वेदर होता है, मौसम की English होती है weather. The rain has made the weather pleasant. Mixie खराब है। The mixer is malfunctioning. अब माल फंक्शनिंग काफ़ी बड़ा वर्ड है, तो इसको आप समझिए। माल फंक्शनिंग का मतलब होता है ढंग से काम ना करना, मतलब खराब हो जाना। या तो आप कर सकते हैं the mixer is not working, या आप कर सकते हैं मिक्सर is माल फंक्शनिंग, मिक्सी खराब है। तो आपको सामने वाला क्या बोलेगा? गेट it repaired, इसकी मरम्मत करवाएं। गेट it repaired, इसकी मरम्मत करवाएं। गेट it fixed, आप इस, इस शब्द इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं कि इसकी मरम्मत करवा लें। अब गेट it repaired या गेट it fixed दोनों का मतलब सेम है, मतलब आप सामने वाले को सजेशन दे रहे हैं कि इसको ठीक करवा लो, भाई कुछ खराब है तो उसको ठीक करवा लो, गेट it fix या गेट it repaired, आप दोनों में से किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो आपको याद रहे। मेरे कंधे का सहारा मत लो। Don't lean against my shoulder. ऐसा होता है ना, ट्रेन बस में जाते हैं, पता नहीं कौन होता है बगल में जो कंधे पे सर रख करके सो जाता है। तो आप उनको कैसे बोलेंगे? Don't lean against my shoulder, मेरे कंधे का सहारा मत लो, मेरे कंधे पर मत सो, don't lean against my shoulder. दीवार का सहारा मत लो, don't lean against the wall. यहाँ पे वॉल हो गया, कंधे के जगह पे क्या हो गया, दीवार हो गई। दीवार का सहारा मत लो, don't lean against the wall. I don't feel like talking to anyone, मुझे किसी से बात करने का मन नहीं है। I don't feel like talking to anyone, मुझे किसी से बात करने का मन नहीं है। गुस्सा हो जाते हैं बच्चे तो बोलते हैं मुझे किसी से बात नहीं करनी। I don't feel like talking to anyone. आज बहुत उमस है। उमस की English होती है ह्यूमिडिटी, ह्यूमिड। आज बहुत उमस है, it's very humid today. खुद ले लो, यानी कि प्लीज हेल्प योरसेल्फ। घर पे आपने मंगवाई कोई चीज़ मम्मी से या पापा से, मुझे ये ला के देना, मुझे वो ला के देना, तो सामने से जैसे आपके बच्चे अगर आपको बोलते हैं तो आप क्या जवाब देंगे? हेल्प योरसेल्फ, यानी कि खुद ले लो। Help yourself, don't ask me, help yourself. मुझे मत बोलो, अपने से ले लो, खुद से ले लो।
इस दवा से आपका बुखार उतर जाएगा। Your fever will go down with this medicine. इस दवा से आपका बुखार उतर जाएगा। Your fever will go down with this medicine. ये लाइन डॉक्टर्स बोलते हैं हमेशा। मुझे चक्कर आ रहा है। I am feeling dizzy. मुझे चक्कर आ रहा है। I am feeling dizzy. Dizzy का मतलब होता है चक्कर आना, धुंधला धुंधला दिखना। मुझे आज अच्छा लग रहा है। I am feeling good today. मुझे आज अच्छा लग रहा है। I am feeling good today. Regulator दो पर रखें। Keep the regulator at two. Regulator का मतलब जानते हैं ना, पंखे में लगा हुआ रहता है जिसमें लिखा हुआ रहता है वन टू थ्री फोर करके, जिसके जिससे स्पीड हम लोग बढ़ाते हैं पंखे की और घटाते हैं। रेगुलेटर दो पर रखें। Keep the regulator at two. पंखे की गति बढ़ाएं। Increase the speed of the fan. मतलब दो से काम नहीं चला, पंखे की गति बढ़ानी पड़ेगी, गर्मी बहुत है। पंखे की गति बढ़ाएं, increase the speed of the fan, या इसके जगह पे आप इस्तेमाल कर सकते हैं स्पीड अप द फैन, यानी कि पंखा तेज करो। सीधी सी बात है, गर्मी लग रही है, पंखा तेज करो, स्पीड अप द फैन. कम करना हो तो पंखे की गति कम करें, speed down the fan. Speed up, speed down, speed down the fan. पंखे की गति को कम करें, reduce the speed of the fan. अगर आपको लंबा सेंटेंस याद रहता है आपसे तो आप reduce the speed of the fan भी बोल सकते हैं, लेकिन मेरा सजेशन होगा आप स्पीड अप और स्पीड डाउन का याद कर लें कि speed up the fan, speed down the fan. मेरे पास आईफोन है, I have an iPhone. मेरे पास आईफोन है, I have an iPhone. मेरे पास एक सैमसंग मोबाइल है, I have a Samsung mobile. आपके पास किसी भी कंपनी को हो, एम आई की हो सकती है, रियलमी की हो सकती है, तो जिस भी ब्रांड की है, अगर आपको किसी को बतानी है तो आप ऐसे बोल सकते हैं, मेरे पास एक सैमसंग मोबाइल है, I have a Samsung mobile. मेरे मोबाइल में 64 मेगापिक्सल कैमरा है, my mobile has a 64 megapixel camera. My mobile has a 64 megapixel camera. अब कैमरा की जगह पे क्या हो सकता है, आप गोरिल्ला ग्लास बोल सकते हैं, आप एंड्रॉइड सिस्टम का यूज़ कर सकते हैं, my phone has, my mobile has Gorilla Glass coating, और my mobile has 725 Snapdragon processor, इस तरीके से आप बोल सकते हैं। ठीक है, अपने मोबाइल के स्पेसिफिकेशन बताने का बड़ा अच्छा तरीका है माई मोबाइल हैज़। यहाँ से लेकर के यहाँ तक याद कर लीजिए, उसके बाद कुछ भी डाल दीजिए, जो भी आपके मोबाइल में फंक्शन है वो डाल दीजिए। मेरे मोबाइल का स्क्रीन टूट गया है या मेरा मोबाइल स्क्रीन टूट गया है, my mobile screen is broken. मेरा मोबाइल स्क्रीन टूट गया है, my mobile screen is broken. मैं इसकी मरम्मत करवाऊंगा, I will get it repaired. मैं इसकी मरम्मत करवाऊंगा, I will get it repaired. Clear है? प्लीज डोंट कॉल मी, कृपया मुझे फोन ना करें। प्लीज डोंट कॉल मी, कृपया मुझे फोन ना करें। He is such a dull boy, वह इतना सुस्त लड़का है। He is such a dull boy, हम बच्चों के बारे में ये बातें हम लोग करते हैं, पेरेंट्स करते हैं। He is such a dull boy, वह इतना सुस्त लड़का है।
Let her come in, उसे अंदर आने दो। Let her come in, उसे अंदर आने दो। सो यस गाइस, ये थी आज की वीडियो। कैसी लगी वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। बहुत मेहनत लगती है ऐसे वीडियोस बनाने में, चुन चुन के Sentences लाने पड़ते हैं कि भाई आपके घर पे, हमारे घर पे, हम सबके घर पे कैसे वो कॉमन Sentences मैं लेकर के आऊँ जो हम सबके घर पे ऑलमोस्ट इस्तेमाल हो जाते हैं। ऐसे सबके घर में तो चीज़ें थोड़ी बहुत अलग हो ही जाती हैं, बट मैंने चूज़ किए हैं मोस्ट कॉमनली यूज्ड Sentences जो हम सभी के घरों में फिट हो जाएंगी। वीडियो को कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलिए। वीडियो को लाइक कर दीजिए पसंद आई है तो। वीडियो ऐसी और आपको चाहिए या नहीं चाहिए मुझे ये ज़रूर बताएं, ताकि मैं और ज़्यादा इसके ऊपर काम करके आपके लिए ढेर सारी ऐसे वीडियोज़ लाती रहूं, ताकि आपकी अंग्रेजी की प्रैक्टिस किसी भी कीमत पे चाहे कुछ हो जाए रुक ना पाए। वीडियो को शेयर कर दीजिए, आपको पता है जिनको भी इस वीडियो की ज़रूरत है उनको आप जानते ही होंगे, तो उनको ये वीडियो ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए। So yes guys, that's it for today. साथ ही साथ आप हमसे जुड़ सकते हैं हमारे premium WhatsApp spoken English course पे, जिसकी इंक्वायरी आप इस नंबर पे कर सकते हैं कि इसमें आपको क्या मिलता है, कितने महीने का कोर्स है, क्या-क्या चीज़ें आपको मिल जाएंगी, अभी इंक्वायरी करिए। साथ ही साथ ये हमारा बेसिक English ग्रामर कोर्स जो आपकी ग्रामर की बेसिक्स को बहुत अच्छे से क्लियर कर देता है, साथ ही साथ ये आपको एडवांस के लिए प्रिपेयर भी कर लेता है। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। साथ ही साथ ये है हमारा basic English grammar for kids. बच्चों को ग्रामर सिखाना बच्चों का खेल नहीं, लेकिन ये कोर्स है स्पेशली डिजाइंड बच्चों के लिए, ताकि बच्चों को आगे जाकर के अंग्रेजी की ग्रामर में कोई दिक्कत ना हो, खेल खेल में बच्चे सारी ग्रामर सीख जाएं। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पे कर सकते हैं। ये है हमारा कॉम्बो कोर्स जो कि है English grammar and writing for school. ये है स्कूल गोवर्स के लिए है, चाहे आप किसी भी क्लास में पढ़ते हो। आपकी राइटिंग सेक्शन यानी कि application writing, essay writing, email writing, speech writing, notice writing, advertisement writing, message writing and what not, ये सारी की सारी सिलेबस इसमें आपकी कवर कराई जाती है आपकी क्लास से रिलेटेड। साथ ही साथ इसमें आपको English ग्रामर के लिए भी प्रिपेयर कराया जाता है, यानी कि आपका सेक्शन बी क्वेश्चन पेपर का and section C question paper का सॉर्टेड। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पे कर सकते हैं। ये हमारा प्रीमियम कॉम्पिटिटिव English कोर्स, यानी कि ये है उन बच्चों के लिए जो वाकई सीरियस हैं और उनको एंट्रेंस पास करके या तो नौकरी लेनी है या तो किसी बड़े अच्छे से कॉलेज में एडमिशन लेना है, पर उनको लगता है कि अंग्रेजी में भाई पता नहीं क्या होगा। सो आप ये कोर्स देख करके देखिए, आपकी अंग्रेजी की स्कोर्स ज़रूर इंप्रूव करेंगी। इसमें आपको कराया जाता है आपका पूरा का पूरा English का सिलेबस कंप्लीट, यानी कि RC, vocabulary, grammar and everything, सब कुछ कराया जाता है इसमें, ठीक है। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पे कर सकते हैं। So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned.